नमस्कार दोस्तों, मैं स्वागत करता हूं आपका हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की स्थिति में सभी लोग बढ़ती महंगाई के कारण बहुत ज़्यादा परेशान हैं, पर क्या आपने कभी ये सोचा है कि बढ़ती महंगाई के कारण आपको फ़ायदा भी हो सकता है? कैसे? आगे की इस वीडियो में हम इस बारे में बात करेंगे, तो इस वीडियो को आप बिना स्किप किए पूरी देखिएगा। दोस्तों, आज की स्थिति में एक किलो चांदी का भाव चालीस हज़ार रुपये। दोस्तों, इसमें एक फसल ऐसी भी है जिसकी पैदावार अगर आप करते हैं तो एक किलो का आपको मिल जाएंगे चालीस हजार रुपये। सो दोस्तों, आगे की इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी देने वाला हूँ, साथ ही एक ऐसी फसल की पैदावार से आपको परिचित कराने वाला हूँ जिसकी खेती अगर आप करते हैं तो आप एक साल में करोड़ रुपए आसानी से कमा सकते हैं। साथ ही दोस्तों, इस वीडियो को आप बिना स्किप किए पूरी देखिएगा ताकि आप एक भी इंफॉर्मेशन को मिस ना करें। तो दोस्तों, यदि आप खेती में बहुत ज़्यादा लाभ कमाना चाहते हैं तो vanilla ki kheti करना आपके लिए बेहतरीन विकल्प है। आप vanilla ki kheti करके मोटी कमाई कर सकते हैं। vanilla के फल को कई देशों में खूब मांग है। भारतीय मसाला बोर्ड की रिपोर्ट के अनुसार पूरी दुनिया में जितने भी आइसक्रीम बनती है उसमें से 40% vanilla flavour की होती है। इसके साथ ही दोस्तों, आइसक्रीम के अलावा vanilla का प्रयोग केक, कोल्ड ड्रिंक, परफ्यूम और दूसरे ब्यूटी प्रोडक्ट्स को बनाने में भी होता है। vanilla की मांग भारत की तुलना में विदेशों में ज़्यादा है। तो दोस्तों, ऐसी स्थिति में भारत में vanilla ki kheti करके माल विदेश में ट्रांसपोर्ट करने पर हमें बड़ा मुनाफा होता है। पिछले कुछ वर्षों में vanilla की कीमतें तेज़ी से बढ़ रही है। 2015 में vanilla बीन्स ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति किलो थी, जो 2016 में बढ़कर चौदह हज़ार पाँच सौ रुपये हो गई और साथ ही दोस्तों 2017 में चौबीस हजार रुपये तक वे पहुंच गई। और साथ ही दोस्तों, पिछले दिनों मेडागास्कर में आए एक चक्रवाती तूफान के चलते vanilla के फसलों को नुकसान हुआ था, जिससे इस साल vanilla की कीमतें चालीस हजार रुपये प्रति किलो तक आ गई है। दुनिया का पिचहत्तर प्रतिशत vanilla मेडागास्कर में ही पैदा होता है। भारत में इसकी कीमतों में उछाल होता रहता है। हालांकि मूल्य स्तर कितना भी हो, vanilla उत्पादक को कभी घाटे का मुंह नहीं देखना पड़ता है। आज हम आपको vanilla ki kheti कर ज़्यादा कमाई के बारे में बता रहे हैं। दोस्तों, भारत में एक किलो vanilla खरीदने पर आपको चालीस हजार रुपये तक देना पड़ सकता है। ब्रिटेन के कुछ बाजारों में इसकी कीमत छह सौ डॉलर प्रति किलो तक पहुंच गई है। मसाला बोर्ड की माने तो vanilla ऑर्किड परिवार का एक सदस्य है। यह एक बेल पौधा है जिसका तना लंबा और बेलनाकार होता है। इसके फल सुगंधित और कैप्सूल के आकार के होते हैं। फूल सूख जाने पर खुशबूदार हो जाते हैं और एक फल से ढेरों बीज मिलते हैं। और इसके साथ ही दोस्तों, vanilla ki kheti करते वक्त आपको यह जरूरी बातें अवश्य रूप से ध्यान रखनी चाहिए। vanilla ki kheti करने के लिए वातावरण का खास ध्यान रखना पड़ता है। vanilla की फसल को ह्यूमिडिटी, छाया और मध्यम तापमान की ज़रूरत होती है। इसके लिए शेड हाउस बनाकर फव्वारा विधि से इसके अनुरूप वातावरण को तैयार किया जाता है। 25 से 35 सेंटीग्रेड तक का तापमान vanilla की पैदावार करने के लिए सबसे अच्छा माना जाता है। हालांकि पेड़ों से छनकर आती रोशनी vanilla की फसल के लिए ज़्यादा अच्छी मानी जाती है। अगर आप खेत, आपके खेत में बाग है तो आप इंटर crop की तरह इसकी खेती आसानी से कर सकते हैं। vanilla की फसल तीन वर्ष बाद पैदावार देना शुरू कर देती है। दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कि अगर आपको vanilla ki kheti करनी है तो आपके खेत पर किस टाइप की मिट्टी होनी चाहिए। vanilla ki kheti के लिए मिट्टी भुरभुरी और जैविक पदार्थों से भरपूर होनी चाहिए। मिट्टी का पीएच मान 6.5 से 7.5 तक होना चाहिए। हालांकि आप मिट्टी की जांच के उपरांत ही vanilla का वृक्ष लगाए तो ज़्यादा बेहतर होगा। जांच में अगर वैदिक पदार्थों की कमी पता चले तो सड़ी गली गोबर की खाद, केचुए की खाद डालकर मिट्टी की उपजाऊ क्षमता को बढ़ाया जा सकता है। अब हम दोस्तों आपको ये बताते हैं कि आप अपने खेत पर किस प्रकार vanilla ki kheti कर सकते हैं। दोस्तों, vanilla का बेल लगाने के लिए कटिंग या बीज दोनों का इस्तेमाल किया जा सकता है। हालांकि बीज का इस्तेमाल ज़्यादा नहीं किया जाता है क्योंकि इसके दाने छोटे होते हैं और उगने में बहुत ज़्यादा समय लगता है। बेल लगाने के लिए मजबूत और स्वस्थ कटिंग कर ले। जब वातावरण में नमी हो तब आप इसकी कटिंग को लगा सकते हैं। vanilla लगाने से पहले गड्ढे बनाकर उसमें पूरी तरह से सड़ी गली खाद डाल दी जाती है। कटिंग को मिट्टी में न दबाए बल्कि सतह के ऊपर थोड़ी सी खाद और पत्तों से ढक दे। ध्यान यह रखना है कि कटिंग की दूरी आठ फीट हो। चूँकि vanilla लताधार पौधा है, अतः इसके सहारे के लिए पेड़ या सात फीट लंबे लकड़ी या सीमेंट के पिलर लगाए जाते हैं। बेल को फेंकने के लिए तार बांधी जाती है। अगर आप इसे खेत में लगा रहे हैं तो एक एकड़ में 2400 से लेके 2500 बेल होना चाहिए। अब दोस्तों, vanilla की फसल तो आपने लगा दी। अब फसल लगाने के बाद आपको क्या कार्य करना है, हम अपन उसकी बात कर लेते हैं। खेत में गोबर से तैयार खाद, केचुए की खाद, नीम के आदि डालते रहना चाहिए। दो दिन के अंतर से फव्वारा विधि या टपका विधि से पानी देना चाहिए। खेत में एफ वाई एम, गोबर की खाद, केचुए की खाद आदि को डालते रहना चाहिए। एक किलो एन पी के को 100 लीटर पानी में मिलाकर स्प्रे करते रहना चाहिए। बेल को तारों के ऊपर फैलाया जाता है। इसी ऊंचाई, इसकी ऊंचाई 150 सेंटीमीटर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। फूल से लेकर फलियां पकने तक में 9 से 10 माह का समय लग जाता है। vanilla को पूरी तरह पकाने के लिए क्यूरिंग, स्वेटिंग, ड्राइंग और कंडीशनिंग की प्रोसेस से निकालना होता है। इसके बाद vanilla तैयार हो जाता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमने आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण और एकदम यूनिक व्यवसाय के बारे में बात की है। अगर आपका कुछ सुझाव या प्रश्न हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं। साथ ही इस वीडियो को लाइक करके हमें मोटिवेट कर सकते हैं ताकि हम आगे भी आपके लिए इसी टाइप की अच्छी अच्छी वीडियोस लाते रहे। साथ ही दोस्तों, हमेशा एक से एक बिजनेस आइडियाज़ पाते रहने के लिए अभी के अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके पास में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। Thank you so much for watching this video.